लोनी के नानू गाव से जेनेक्स्ट पब्लिक स्कूल नियर मंदोला चौकी अपने भाई को छोड़ने जा रहा था वे दोनो कक्षा तीन में पढ़ते थे स्कूल से लगबक सो मीटर पहले उनकी बाईक सामने खेकड़ा की तरफ से आ रही बाईक से टकरा गई जिस पर अरुन पुत्र राजबीर निवासी नंगला बहलोल पूर सवार था तकर इतनी भीशन थी की दोनों बाईकों के आगे से पर खचे उड़ गए और पहियों के रिम तक तूट गए जहां नानू निवासी दोनों चचेरे भाई अमित वरूद्र की मौके पर ही मौत हो गई गणी मत रहा कि मौतक अमित की चचेरी बहन तनू तकर लगने से उचलकर रोड के नीचे कच्चे स्थान पर जागिरी जिसे मामूली चोट आई है मौतक अमित मंडोला पुलीस चोकी के पास फैक्टरी में प्राइवेट नौकरी करता था और अपने पिता का अकेला लड़का था मौतक रूद्र भी अपने पिता का एक मात्र अकेला लड़का था वही आनन फानन में दूसरी बाइक पर सवार अरून को पुलिस ने जी टी बी अस्पताल में भरती कराया जहां उसकी हालत गंबीर देखते हुए डॉक्तरों ने दिल्ली ट्रॉमा उस्पिटल रेफर किया जहां कुछ देर इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई हाथसे से मृतिका के गाव नानू में कोहराम मचा हुआ है थाना प्रभारी प्रशांत कुमार मिश्रा ने बताया कि मृतिकों को पोस्मोर्टम के लिए भेज दिया गया है और आवश्यक कारवाई शुरू कर दी गई है हमारे पास यह दोनों जो आहे थे रुधर बच्चा जो है स्कूल ड्रेस में था और उनके साथ थे अमित बताया जो पास यह दो जो आहे थे रुधर बच्चा जो है तो पुलिस ही लेकर आई थे और वो ब्रॉट डैट थे करीब लगबग साथ पच पन के आसपर जहां तर आए थे तो उन दोरों में सासे नहीं थे और उन्हें करीब आज दस पर ब्रॉट पूशित के रहा है और लिकापणी सब कर दी है तो सारी चीज है बाकी तहकीकात अप पास में तोरस्ता में आए थे और प्रॉबर्ली कॉल्स अफ डैट जो है तो है खाड इंजरी है तो चूप